प्रेशल कोट ने दो साल की सजा सुनाई है इसके पाद विधान सभा सचेवाले से प्रहलाद लोधी की विधाय की समाप्त कर दी गई पवई सीट से पर खासे विधाय की अपील पर सुनवाई पूरी कर जस्टिस वीपियेस टोहन की सिंगल बेंट ने फैसला सरक्षित रख लिया है प्रहलाद लोधी ने भोपाल स्पेशल कोट के फैंसले को अपील में चनौती दी थी उन्होंने दो साल की सजा पर रोक लगाने के मांग भी की महादिवक्ता शेशांक शेखर ने बताए कि पवई के पूर विधाय की निश्काषित पर रोक लगाने के मांग की थी उन्होंने इसके लिए नवजोथ सिंग सिद्धू के एक मामले का हवाला भी दिया है हाला कि कोट ने फैंसला सुरक्षित रख लिया है गोला कलभ है कि पवई विधान सभा से विधायक प्रहलाद लोधी ने अपील करते हुए कहा कि वे निर्दोश है प्रकरम के नुसर सतना जुले की तैसिल रैपुरा में पदासील तैसिल आर की बर्मा ने 18 अगस्त 2014 को सिम्रिया थाने में रेत सी भरी ट्रेक्ले ट्रॉली को जबतकर की थाने में खड़ा कर दिया था अनकी अपील थी अपील के साथ उनकी एक एक अप्लिकेशन लगी थी कन्विक्शन को स्टे करने की अपील पे तो सुनवाई नहीं हुई कन्विक्शन को स्टे करने की अप्लिकेशन पे सुनवाई हुई चूंकि सजा पे स्टे की इसक लिए कोई बात नहीं थी को पहले ही से दिया जा चुका था वो एज अमेटर अफ राइट उनका मिलता भी है आज उनने कुछ पहुटने के बाद कुछ समझने के बाद ये कहा उनने कि हम अमले इसलिए हमको हमारा कंविक्शन स्टेक कि अगर कल अपील हमाई अलाव हो जाती है तो हमारी अमले विशिप चली लेकिन बात यह है कि कोई परिस्थी थी उनको एक्सेप्शनल सरकम्स्टेंस दिखाना था यह दिखाना था कि उनका केस रेर कैसे है यहां इनका केस यह था कि एक तहसील्दार महदे ने रेत का भरी हुई एक ट्रॉली पकड़ी लेगा के थाने में रखी केस बनाया जब व साथ यह सब भटना हुई गया